चश्मा देखके टॉपर समझी क्या? वेख पेंचर है मैं ब्रो देख टॉपर सांतनू क्या कर रहा है ब्रो इस बाइट इस टॉपर सांतनू को तो समझाना परेगा ये मेरा दोस्त गूरु है जिसके जिंदे का पहला मकसद जानते हो क्या है कलेश, कल 11 क्लास के लगे को जान दो क्या कह रहा था ओही ब्रो, छोड़ दे मुझे ये लोग धमकी दे रहे थे मुझे पानी लाने के लिए क्या रहे, मैं बोल दू सारे स्कूल को तू प्रिंसिपल की बेटी को लाइन मारता है देखू तो किसी ने सुना तो नहीं ओ प्रिंसिपल सर तुम दोनो मुझे टीचर रूम में लेए तुम दोनो मतलब तुम्हारे लावा म्यूसिक सारी आपको कल गांडू कह रहा था इसके ना सारी बाते घटी आए बर सबसे जादा वाया तुम्हें पता है यह साला कभी भी डिसीजन चेंज कर देता है ओए ब्रो कैसे बोलू चलना हम भी रिल बनाते हैं वो टॉपर होके बैगवेंचर के रिल बनाके भी उचाप रहे है और हम तो ओरिजिनल बैगवेंचर है यार हम तो च्छा जाएंगी ब्रो वेट टॉपर सिल बनाते हैं बट बैगवेंचर ट्रेंड बनाता है किया आपको छोटे ही और बड़े ही में फरक नहीं दिखता कि आप भी कल से सीरिसली परहाय स्राइट करने वाले हों आपने भी हूमवर्ट नहीं किया हैं आपको फटरा है इसकूल में माइक कॉल ले पूरे स्कूल ने हूमवर्ट सम्मिट कर दिया सिर्फ आप दोनों महाशाए को छोड़ की कृपया करके हमें बतानी के कष्ट करेंगे कि आपने होंवर क्यों नहीं किया अभी इस कटपव क्या भवना दिया जाए मैंने तुम्हें कुछ पूछा था क्या सर आप भी तो समझो दिन भर स्कूल रहता है बेटे दिन भर स्कूल रहता है बर राद भर में सर हमारे लागें मेना लोड शड़िं हो गया i, सारे बिजली वगेरा चला गया मंबती जलाक नहीं पर सकते थे शच्र। मंबती था अब ये avapi is तहा, ये महषिस क इधर था मंदिर घर में था मंदिर घर से लाए क्यो नहीं सर नहया नहीं था नह 이제 जो पानि वह गर नहीं आया था क्या बनोगे जिस तर आप मैंने पहले ही बोला था लोड शेड़िग था बिजली नहीं तो पानी कौन देगा कल रात कौन सी मुवी आय था राद है किसको नहीं पता है कौन राथ है कौन तो आज मैं बताने बाला हूँ एजन बेक बेंचर स्कूल के बारे में प्रव पहले स्कूल के स्पेलिंग बता के दिखा तो रे जाना दम मैं तो बता के दिखा ना सब्सक्राइब बता के इंदर आपनी एकौन सा खच्रा चोड़ दिया ले जाओ इससे अब इस साले हूं मुझे पार्लिमें नहीं मुनिसिपल्टी होती है हम आप सबको लग रहा था मुझे इंग्लिश नहीं आती है इंग्लिश बहुत ही जादा एजी है स्कूल के स्पेलिंग आ क्या था हा आई एस के इवेल सर आप आप लोगों को तो मैंने इंट्रूस करा ना भूली गया आज मुझे जितने बी इंग्लिश आती है इससर के बज़े तुम लोगों का पतने वर मेरी स्कूल में सबसे जादा मिस्ट्रेस प्लेस था टाइलेट रूम आई मीन टीचर रूम उस लाल परदिग अंदर एक्शुली में है क्या अगर यह आप टॉपर से बूचों बढ़िया वहां पर क्या होता है वहां पे परहाई को लेके रिसर् आपड़ को जानते हो इसे तुम लोगों को पता है तुम बताओ तुम क्या जानते हो उसे तो इसकी गलती है कि अपर बेंच के ग्रूप में जायनो जाओ उफ ये गोल हुई ना तो असलेत में उस लाल पर्दी के अंदर में एक्चुली क्या है ये जाने के लिए मैंने उप पर्दा हटाया and you guess it मैंने क्या देखा मुझे नहीं पता ये लोगे एडमिशन कैसे करते हैं स्कूल में नमस्ते प्रिंसिबल शाग बोलो ये रा मेरा भांजा इसकी जिंदिगी ना मैं फूल जंड करना चाहता हूँ तो प्राइबेट स्कूल में ले जाओ नई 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 थोड़ा कम जंड गुड मामा शार बट आपकी पीची है ना वो कमाल की है बच्ची के आखो में एक भी आँसू नहीं है ये इसका पहला दिने समझी नहीं आ रहा है सर ये हमारी संस्कार है मामा मुझे डीजा लोग तो मिल जागा ने इसके बार रे चुब जुब डीजा लोग डीजा लोग एक फ्रीफाहर क्यरेक्टर है जिसके पीछे भारत के आधियो भाम कुतो की तरह पीछे पर ही है अगर आप बटवा निकाले हैं वहाँ पर 800 रुपया गाइब हो तो समझ जाएए आपका बेटा भी डीजा लोग है एक्चुली मेरे बटव में से 800 रुपया कहा गया तो continue करो तो मेरा ओफर है वेट वेट इस बार तुम नहीं में ओफर देता हूँ तुम अगर मुझे टीजालग करो तुम इसकी जिंदगी में और जहन्ट कर दूँगा दिल पक्की एसे स्टूजेंट सबसे हार्डबरिखनी मुमें जानते हूँ कब आता है जब तुम सुचते हो हाई स्कूल बेटर है प्राइमेर स्कूल से तुहारा करते वाला है हाई स्कूल के पहले दिन तुम एक्स्पेट करते हो सामें इसक लड़की आएगी और बोलेगी वाव क्या लड़का है वेड़ी हैंसम वाई सीडियों से फिसल के गिर जाते है सिर पे लग जाती है दिमाग हिल जाता है माँ यहां पर आके अजी बजी भरकते करते रहते है तेदरे जब तुम स्कूल में रहने लगते हो तुम्हेरा आदत बनता रहता है और स्पेशली जीसी एरबडी के मतलब गान्याचरस फूक के नौलेज देने वाले ग्रूप से तुम्हें स्पेशली पता चालता है स्कूल में स्टूडेंट तीन वाग में भी वकते है ब्रो टॉपर वैग मेंचर कुछ नहीं होता सारे स्टूडेंट होते है एक बार इन सबको बातों में फसालो फिर में ही टॉप करूँगा ब्रो ये रा संजीब सर के नूट अरे धीरे बोल सामने टॉपर्स आंतनू खरा है इस बार उसे किसी भी तरह टॉप नहीं करने देना मेरे बारे में बात बोल रहे है उन्हें क्या पता कि संजीब सर को फिक्सिंग करके मैं ही नहीं गलत नूट देता हूँ नंबर के भूखे टॉपर्स दीटियस रेडी अरे ब्रो माका फोन माका फोन इई बाइस हलो अंटी वो अहां वो तो यहां पर नहीं रहता हूँ तो उसे आप गांजी अर्चरस के फैक्क्री में आपको मिलेंगे क्या एक है एक एक इस पुछ इतना है था यह वीडियो आपको पसंद आया अगर आप मुझे गंदे गंदे गाली पकना चाहते हो तो लाइक कर दो अगर ही आपको वीडियो पसंद आया तो सब्सक्राइब कर दो अगर आप में चैनल में जुरना चाहते हो तो लाइक कर दो